दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एकादशी का व्रत आपको किस दिन से शुरू करना है, एकादशी के व्रत को शुरू करने का शुभ मुहूर्त क्या होता है, एकादशी व्रत के क्या नियम हैं जिसमें कि पूजा पाठ किस तरह से करा जाए, इस व्रत में किस तरह का खाना खाया जाए और कब इस व्रत का खाना खाया जाए, व्रत का पारण कब करा जाए, कई सारी बातें। एकादशी का व्रत दोस्तों अगर आप कर रहे हैं या व्रत शुरू करने वाले हैं तो इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। नमस्ते दोस्तों, मेरे सता रहे हैं किसी के जीवन में दुख संपदा की कमी, कई सारी ऐसी बातें हैं जिनको हम दूर करना चाहते हैं, इसलिए हम भगवान की शरण में जाते हैं, प्रार्थना करते हैं और व्रत करते हैं। अब हम चाहते हैं कि हमारे जीवन की जो भी समस्याएं हैं वो दूर हो जाएं, हमें हमारे मनोवांछित व्रत का फल मिले, तो इसे हम बोलेंगे काम्य एकादशी व्रत। काम्य एकादशी व्रत को शुरू करने के लिए कुछ नियमों का आपको पालन करना चाहिए। तो तीन महीने बताए हैं, मलमास, पौष और भादों का महीना। इन तीनों महीनों में आप एकादशी का उपवास शुरू मत करिए। इसके अलावा दोस्तों आप वैसे सभी महीनों में इस व्रत को शुरू कर सकते हैं, पर इसमें भी दोस्तों चार महीने बहुत ही श्रेष्ठ बताए गए हैं जिनमें कि आपको इस व्रत को अवश्य शुरू करना चाहिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मार्गशीर्ष यानी अगहन का महीना। इस व्रत, इस महीने में दोस्तों उत्पन्ना एकादशी आती है, साथ ही साथ मोक्षदा एकादशी आती है। ऐसा कहा गया है एकादशी माता का प्रादुर्भाव उत्पन्ना एकादशी के दिन से हुआ था, जिसके महात्म्य की कथा मैं बहुत ही जल्दी आपको बताने वाली हूँ। मैं आपको वैसे भी पूरा एकादशी का जो महात्म्य है वो बताने वाली हूँ, तो दोस्तों आप वो एकदम ध्यान से सुनिएगा। तो दोस्तों आप चाहें तो मार्गशीर्ष यानी अगहन के महीने से एकादशी व्रत करने की शुरुआत कर सकते हैं। अगर आप इस महीने में नहीं कर पाते हैं तो आप चैत्र के महीने, बैसाख के महीने या माघ के महीने से एकादशी व्रत करना शुरू करते हैं तो ये महापुण्यदायी फलदायी होती है, आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी होती है। साथ ही साथ दोस्तों हमें और दो बातों का ध्यान रखना है जब भी आप व्रत को शुरू करें। पहली बात कि गुरु तारा और शुक्र तारा उदय होना चाहिए। शुक्र हमारे जीवन में धन वैभव लेके आता है। गुरु हमें हमारी जो भी आवश्यकताएं हैं उनको पूरे पूरा करने के लिए हमें किस तरह से काम करना चाहिए, क्या योजनाएं बनानी चाहिए, सबको गमन करता है। तो ये दो ग्रह हैं, इन दोनों को उदय होना चाहिए। अब आप पूछेंगे आपको कैसे पता पड़ेगा? दोस्तों कैलेंडर में आप देखेंगे जब भी आपके पास कोई भी पंचांग है, खासतौर पे मैं पंचांग की बात कर रही हूँ जिसमें तिथि दी रह, दी रहती है, त्यौहार दिए रहते हैं, वहीं पर दोस्तों पंचांग में एक ऊपर की तरफ छोटा सा ब्लॉक होता है जहां ग्रह स्थिति दी होती है। ग्रह यानी सूर्य, चंद्र, तारा, जो भी ग्रह हैं वो उन सब की क्या प्लानिटरी पोजीशन है, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, शनि, शुक्र, गुरु सभी की। तो उसमें लिखा रहता है गुरु और शुक्र तारा कब से कब तक उदय रहेगा और कब से कब तक अस्त रहेगा, गुरु और शुक्र तारे की क्या पोजीशन है।
तो दोस्तों आप जब कैलेंडर चेक कर लें, या तो फिर मैं कोई और दूसरा वीडियो बना दूंगी जिससे कि मैं आपको बता दूं कि आप कब कब किन डेट्स पे इस व्रत को शुरू कर सकते हैं, तो आप उसे फॉलो कर लीजिएगा। पर यहाँ पे आप खुद भी चेक कर सकते हैं, तो आप इस तरह से देख लीजिए। और दोस्तों इसके बाद एक और नियम आता है जिसमें कि कई जगह बताया गया है कि अगर आप गृहस्थ हैं, आप पारिवारिक जिम्मेदारियों से बंधे हुए हैं, तो आप कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत ना भी करें तो चलेगा। यानी आप केवल शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत और उपवास करना चाहिए। कृष्ण पक्ष की एकादशी में भी पर आपको दान पुण्य ज़रूर करना चाहिए। खासतौर पर जो लोग गृहस्थ हैं, जिनके जीवन में संतान सुख है, उनको अगर वो कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत नहीं करते हैं तो ठीक है, और उन्हें शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत करना चाहिए। ऐसा कहा गया है। गृहस्थ और पुत्रवान को शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत करना श्रेष्ठ बताया गया है। पुत्रवान से मतलब जिसके संतान हो। साथ ही साथ ऐसा कहा गया है जैसे अगर आप सन्यासी हैं, विधवा हैं या फिर आपके जीवन में संतान नहीं है, तब आपको दोस्तों दोनों एकादशियों का व्रत करना चाहिए, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष दोनों एकादशियों का व्रत करना चाहिए। तो दोस्तों ये तो समय हो गया, मैंने आपको बताया कि किन महीनों से आपको एकादशी का व्रत शुरू करना चाहिए और किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए। अब दोस्तों एकादशी व्रत के हम नियमों की बात कर लेते हैं। एकादशी व्रत करने का जो फल होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। ऐसा व्रत करने से, महापुण्यदायी व्रत करने से श्री हरि विष्णु की प्राप्ति होती है। आपके पूर्व जन्म के जो भी पाप कर्म हैं सभी नष्ट हो जाते हैं। साथ ही साथ आप जन्म मरण के बंधन से भी मुक्ति पा जाते हैं, ऐसा कहा गया है। इस व्रत को करने के लिए दोस्तों व्रत की शुरुआत दशमी तिथि के दिन से होती है। दशमी, एकादशी और द्वादशी, तीन दिन का ये व्रत है। तो दोस्तों दशमी तिथि का जो दिन का आखिरी समय होता है, जबकि सूर्य अस्त होने वाला होता है, तभी से व्रत शुरू हो जाता है। इसके बाद दोस्तों जैसे आप जो भी भोजन करेंगे, दशमी तिथि के शाम के भोजन के बारे में बता रही हूँ, जिसमें कि आपको दोस्तों चावल बिल्कुल नहीं लेना है। आपको दशमी तिथि के दिन अगर आप गृहस्थ हैं तो जब आप आसमान में जैसे ही तारे उदय हो जाएं उस समय पे आप अपना भोजन ग्रहण कर लीजिए। अगर आप सन्यासी हैं या विधवा हैं तो आप और जल्दी इस भोजन को ग्रहण करिए, करीब पाँच बजे के आसपास। इसके बाद दोस्तों रात में आपको बिल्कुल भी भोजन ग्रहण नहीं करना है। आपको दशमी तिथि के दिन अपने व्रत का शुरुआत करनी है। और दोस्तों इस दिन पर जौ, गेहूं, मूंग, शक्कर, सेंधा नमक, काली मिर्च और घी से बना हुआ भोजन आपको ग्रहण करना है। इस भोजन को ग्रहण करने के बाद रात भर आपको उपवास रखना है, जिससे कि जब आपका एकादशी का व्रत अगले दिन शुरू हो उस समय पे आपके पेट में अनाज का बिल्कुल भी दाना नहीं होना चाहिए। इस व्रत को महापुण्य फलदायी बताया गया है और व्रत के नियम थोड़े से कठोर हैं। ऐसा कहा जाता है दोस्तों, अगर आप एकादशी का व्रत निर्जला रखते हैं तो आपको कई गुना इसका फल प्राप्त होता है। अगर आप दोस्तों निर्जला उपवास नहीं रख सकते तो आप फलाहार करके उपवास रखते हैं, यानी फल जिसमें कि दोस्तों बताया गया है आम, केला, अंगूर, बादाम, पिस्ता, इन्हें अमृतदायी फल कहा गया है। इन फलों को खा के आप इस उपवास को रख सकते हैं। एक समय दोस्तों शाम के समय आप नमकीन फलाहार भी कर सकते हैं अगर आपका शरीर साथ नहीं देता, जिसमें कि आप सिंघाड़े के आटे की पूड़ी आलू के साथ बना सकते हैं। जो भी आप सिंपल फलाहार है वो करिएगा। सवा का चावल, साबूदाना और मूंगफली मत खाइएगा, ये मैं खाने के लिए मना कर रही हूँ। यानी आप आलू वगैरह खा के इस उपवास को करिए। जब एकादशी का व्रत हो जाए शाम के बाद अगले दिन द्वादशी के दिन जब आप सुबह जगते हैं उसके बाद नहा धोकर भगवान का पूजन करिए और आप इस दिन पर ब्राह्मण भोज अगर करा सकते हैं तो ब्राह्मण भोज ज़रूर कराइए, नहीं करा सकते तो आप उनके खाने पीने का जो कच्चा सामान है जिसे कि हम सीता बोलते हैं वो आप ब्राह्मणों को ज़रूर दीजिए। और इसके बाद सुबह के समय यानी एकदम दोस्तों ब्रह्म मुहूर्त में नहीं, बीच के समय आठ बजे से लेके दस बजे तक का जो समय होता है उस समय पे आप व्रत का पारण कर लीजिए। क्योंकि दोस्तों एकदम प्रातः काल और मध्याह्न के समय हमें व्रत का पारण नहीं करना चाहिए। उषा काल यानी सात या आठ बजे से लेके दस बजे के बीच का जो समय होता है उस समय पे आप पारण कर लीजिए। अगर आपके पास उस समय पे कोई भी भोजन नहीं है तो आप केवल पानी या जल पीकर इस व्रत का पारण भी कर सकते हैं। अब दोस्तों इस व्रत को लेके कुछ और ख़ास नियम है, जैसे कि मैंने आपको खाने के लिए बताया इन तीन दिनों में आपको किस तरह का खाना खाना है। पहले दिन भी दोस्तों आपको जौ, गेहूं, मूंग, सेंधा नमक, काली मिर्ची का खाना खाना है। वैसे ही खाना दोस्तों द्वादशी के दिन पर भी खाना है। और ऐसा कहा जाता है दशमी और द्वादशी के दिन अगर आप एक समय भोजन करते हैं तो इसे श्रेष्ठ बताया गया है, पर अगर आपका शरीर साथ नहीं देता तो आप दोनों समय भोजन अवश्य कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस दिन पर ये जो आप व्रत शुरू कर रहे हैं तब दोस्तों दशमी, एकादशी और द्वादशी के दिन पर आपको क्या-क्या नहीं खाना है। आपको मांस मदिरा नहीं लेनी है, प्याज लहसुन से बना हुआ खाना नहीं खाना है, कांसे के बर्तन में खाना नहीं खाना है। इसमें कुछ सब्जियां हैं जिन्हें बताया गया है जैसे गोभी, गाजर, शलगम, पालक, कुल्फा, इन सब्जियों को नहीं खाना है, शहद नहीं खाना है और तेल खाना भी वर्जित है। पर अगर दोस्तों आपके पास इतनी आपकी सामर्थ्य नहीं है तो आप खा सकते हैं। बाकी ये सभी चीज़ें खाना दशमी से द्वादशी के दिनों में सभी तीन दिनों में ये सभी चीज़ें खाना वर्जित है, तो आपको ये खाना नहीं खाना है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं, आपको जैसा कि मैंने बताया, जब भी आप एकादशी का उपवास रखें या अगर आप नहीं भी रख रहे हैं तो एकादशी के व्रत का आपको दान ज़रूर देना चाहिए। किसी भी योग्य ब्राह्मण को आपको हमेशा खाना खिलाना चाहिए, दान दक्षिणा देनी चाहिए। अब दोस्तों हम यहाँ पे जैसे बात कर रहे हैं कि दूसरे को हमें अन्न देना चाहिए, जैसे कि ब्राह्मण को अन्न का दान करना चाहिए, तो आप एक बात का ध्यान रखें कि इन तीन दिनों में कोशिश करें कि आप बाहर का या किसी और का दिया हुआ अन्न ना ग्रहण करें। ऐसा कहा जाता है एकादशी के समय में अन्न में पाप का वास होता है, तो आप किसी और से अन्न न लें। पराया अन्न लेना एकादशी के समय पे निषेध बताया गया है, तो आप किसी और से मांग के अन्न ग्रहण न करें, बल्कि आप अपना भक्ति भाव के साथ उपवास रखिए। जब आप एकादशी के दिन सुबह उठें तो आप वहाँ पर भगवान के सामने संकल्प लीजिए, हाथ जोड़कर उनसे प्रार्थना करिए, हे प्रभु मैंने आपका एकादशी का व्रत उपवास रखा है, इसे सफल करिए। बहुत ही नियमित पूजा करनी है जैसे हम करते हैं। अगर आपके पास श्री हरि विष्णु की मूर्ति है आप उसकी पूजा कर सकते हैं, कृष्ण भगवान की पूजा कर सकते हैं, शालिग्राम की पूजा कर सकते हैं। आप में आपके पास जो भी सुविधा से उपलब्ध हो आप श्री हरि विष्णु के उसी रूप की पूजा एकादशी में करिए। शालिग्राम है तो आप उनको अभिषेक करा दीजिए। दोस्तों जब आप एकादशी की पुस्तक लेके आएंगे तो उसमें हमेशा हर एक एकादशी के अनुरूप कुछ ना कुछ भोग बताया गया है। जैसे कि उत्पन्ना एकादशी पे आपको बादाम का और गुड़ का भोग लगाना चाहिए। तो इसी तरह हर एक एकादशी में कोई ना कोई भोग है, जैसे कभी सिंघाड़े के आटे का। जब भी आप दोस्तों एकादशी के दिन का फलहार ग्रहण करें तो सबसे पहले आप उसका भोग ठाकुर जी को लगाएं, श्री हरि विष्णु को लगाएं और उसके बाद उसमें तुलसी दल लगाकर या तुलसी का पत्ता रखकर उस भोजन को ग्रहण करें। ये एक तरह की औषधि है जो आपके शरीर को ऊर्जा देती है, आपके जीवन में सफलता का प्रादुर्भाव करती है। भक्ति भाव के साथ दोस्तों आप इस व्रत की शुरुआत करिए। शाम के समय में भगवान का पूजन अर्चन करिए। जो नियम मैंने आपको बताए हैं उन नियमों का पालन करिए। अब जैसे दोस्तों कई बार ये होता है कि अगर आपको घर में आपने एकादशी का व्रत रखा है, श्राद्ध आ गया, कोई ऐसा समय आ गया जबकि अगर आपको वो खाना ग्रहण करना है, तो जैसे श्राद्ध का अगर भोजन है जबकि आपके घर में आपने एकादशी का व्रत रखा हुआ है, आप उसे अपने दाहिने हाथ में लेके सूंघें। इसके बाद इस भोजन को आप गाय को दे दें तो ये आपका ग्रहण करा हुआ माना जाएगा। तो इस भोजन को दोस्तों अगर श्राद्ध पड़ रहा है तब खास तौर पे आप इस भोजन को इस तरह से दे सकते हैं। तो दोस्तों भोजन करने के लिए अपनी दैनिक दिनचर्या के लिए कुछ नियम का आपको ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि जब भी एकादशी का व्रत हो उस दिन पर आपको आप एक दिन पहले ही अपना रात में सोते वक्त दांत साफ कर लें, मंजन कर लें। एकादशी के व्रत के शुरू होने पर सुबह के समय आपको दंत मंजन नहीं करना है, किसी भी तरह की लकड़ी का दातून नहीं करना है, पेड़ के पत्ते तोड़ना निषेध है।
कई जगह ये बताया गया है, आप अगर जामुन के पत्ते लेके उन्हें चबा लेते हैं तो आपका मुंह उससे साफ़ हो जाता है। इसके अलावा तेल साबुन का भी कई लोग उपयोग नहीं करते हैं जो एकादशी का व्रत करते हैं, अपने बालों को भी इस दिन नहीं धोते हैं। एकादशी का व्रत एकदम भक्ति भाव के साथ करा जाता है दोस्तों। इस व्रत के जो भी नियम हैं सभी को माना जाता है। ऐसा कहा जाता है इस दिन पर श्री हरि विष्णु की भक्ति करते रहना चाहिए। आपको अपने घर में ख़ास तौर पर अगर जो उपवास रखा हुआ है उन्हें झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। झाड़ू लगाते समय दोस्तों हमारे हाथ से चींटी जैसे कई छोटे प्राणुओं की हत्या हो जाती है, तो इस दिन पर हत्या दोष से बचने के लिए झाड़ू लगाने को मना बताया गया है। पर अगर आपके घर में कोई काम करने वाला नहीं है, केवल आप अकेले रहते हैं या अपने फैमिली के साथ हैं, तो अगर आप बहुत ही मजबूरी है तो आप इन कामों को कर सकते हैं। दोस्तों इस दिन पर आपको जो व्रत रखना है उसके लिए आपको आ, इस दिन पर बाल नहीं धोने हैं और आपको साबुन तेल इत्यादि नहीं लगाना है। ब्रह्म मुहूर्त में नहा लेना है और उसके बाद भगवान का पूजन जप करना है, तप करना है। आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। आप जो भी आपके पास स्रोत आसानी से उपलब्ध हों उनका पाठ कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको दोस्तों एडवाइस करूंगी कि आप एकादशी व्रत की जो किताब होती है वो ज़रूर ले लीजिए, क्योंकि उसमें बताया गया है कि कब कौन सी एकादशी को आपको किस चीज़ का दान देना है। वैसे मैं कोशिश करूंगी आपके लिए वीडियो बनाऊं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये जो वीडियो है ये आपको पसंद आया होगा, जिसमें कि मैंने आपको बताया दोस्तों पूजन किस तरह से अच्छे से करा जाए। बहुत ही आसान पूजन करिए, हो सके अगर आप तो आप एक हवन ज़रूर कर लीजिएगा, उसमें थोड़ी सी आहुति दे दीजिएगा चार पांच बार दिन भर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस तरह का जप करते रहिए और भगवान के ध्यान में अपने आप को रमाते रहिए। तो दोस्तों आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट ज़रूर देखिए, जहां आप मेरे सभी वीडियो को देख पाएंगे। और इसी तरह मेरे साथ बने रहिए, अपना प्यार देते रहिए, हमेशा चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे सभी वीडियो देखिए। अगली बार फिर आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों। अपना ख्याल रखिए, अपने घर परिवार का ख्याल रखिए। जय माता रानी फ्रेंड्स।